हेलो गाइस, आप सभी लोगों का बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे European T ten cricket league के ग्रुप ई के मैच के बारे में, ठीक है। जो नौवां मैच होगा इस ग्रुप का, जो खेला जाएगा फॉर फेयरसायर्स वर्सेस BSC रेंगबर्ग के बीच। यह मैच दस बजे स्टार्ट होएगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट है दस मार्च आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर के क्लियर वेदर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। और वेन्यू काटमा ओवल काटमा में खेले जा रहा है इस टूर्नामेंट के मैच, तो आज भी इसी टूर्नामेंट पर है, ठीक है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं आता, सेम रहती है। और बैटर और बॉलर के लिए भी सेम रहती है। एवरेज स्कोर देखें तो सौ से एक सौ दस का बनता है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें इस सीजन में तो लगभग अट्ठावन मैच हो चुका है, जिसमें से तीस जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और अट्ठाईस जीते हैं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने, ठीक है। वीडियो को आप पूरा देखना ताकि आपको तीनों दोनों टीमों के बारे में सही से जानकारी मिल सके। और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो आप तक पहुंच जाए। और हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना ताकि इस मैच से रिलेटेड सारी अपडेट आपको मिल सके, जिसमें बैटिंग ऑर्डर मिलेगा, टॉस अपडेट मिलेगी और साथ ही फाइनल टीम भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, ठीक है। और वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और आपको कोई दिक्कत लगे तो आप कमेंट भी ज़रूर करना, कोई दिक्कत नहीं है, आप कमेंट करोगे तो हमको हम आपका जवाब देंगे और वो चीज़ ठीक करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और लाइक और शेयर भी करना ज़्यादा ज़्यादा लोगों को, ताकि उन सभी फैंटेसी स्पोर्ट्स प्लेयरों को एक अच्छे स्टेट्स के बारे में जानकारी प्राप्त हो सके और एक अच्छा, अच्छा चैनल उनके पास पहुंच सके, ठीक है। बात करते हैं फॉर फेयरसायर्स की, जो इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेली, जिसमें से एक मैच जीती है, एक हारी और एक बारिश की वजह से धुला है। यह एक अच्छी टीम है, पिछला मैच हार गई है ये, लेकिन फिर भी टीम अच्छी है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है सारे इसमें। इन्हों की तरफ से ओपनिंग कर रहा है क्रेग वेलेंस, जिसने छः मैच में निन्यानवे रन बना रखे हैं टी टेन में, सोलह की एवरेज से। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का रिकॉर्ड देखें तो इक्कीस मैच में एक सौ तिहत्तर रन, सत्रह की एवरेज से। इस टूर्नामेंट में बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहा है। खाली तीन मैच लिखे हुए हैं, लेकिन एक मैच बारिश की वजह से धुला है सभी प्लेयरों का, तो दो मैच में एक सौ बाईस रन बनाए। मस्ट पिक प्लेयर है और सी बी सी का एक डिफ़ॉल्ट चॉइस भी बोल सकते हो। इसके बाद है कालूम गार्डनर गार्डन, जो विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेगा। विकेट कीपिंग सेक्शन से मस्ट पिक है। उनतीस मैच में तीन सौ इक्यावन रन बना रखे बीस की एवरेज से टी टेन में, और इस टूर्नामेंट के तीन मैचों में पैंतीस रन बनाए। मैं वापस बोल दूं, इस टीम के खाली दो मैच हुए हैं, एक बारिश की वजह से धुल चुका है, लेकिन हमने तीनों मैचों में इन्हों का प्लेइंग इलेवन में नाम आया था, इसलिए हमने तीन मैच लिख रखा है, ठीक है। खाली दो मैच इन्होंने परफॉर्मिंग करी है। इसके बाद है स्कॉट कैमरून, जो ऑलराउंडर है, अच्छा खासा ऑलराउंडर है, एक्सपीरियंस प्लेयर है। छः मैच में इसने पैंतालीस रन बनाए टी ट्वेंटी टी टेन में, आठ ओवर की गेंदबाजी करी है, छः विकेट लिए, तो मस्ट पिक प्लेयर है। इस टूर्नामेंट में तीन मैच में सड़सठ रन बनाया, दो ओवरों की गेंदबाजी करी, जीरो विकेट लिए। इसने भी खाली दो मैच ही खेले, एक बारिश की वजह से सभी प्लेयरों का धुला है, तो मैं तीसरी बार बोल रहा हूँ आपको ये चीज़, ठीक है, ध्यान रखना। आप ये मत सोचना कि तीन मैच में बीस रन बना तो कम रन है, ये ठीक ठाक रन है, दो मैच के रिकॉर्ड है ये, तो आप उस हिसाब से प्लेयर को जज करना, ठीक है। तीन मैच में सड़सठ रन, दो ओवर की गेंदबाजी, जीरो विकेट। इसके बाद है ले रॉबर्टसन, जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों कर रहा है इस टूर्नामेंट में, नंबर चार पर बैटिंग कर रहा है, साथ ही दो ओवरों की अच्छी खासी गेंदबाजी प्रोवाइड करवाएगा। टी टेन का रिकॉर्ड देखे छः मैच में दस ओवर की गेंदबाजी, पाँच विकेट लिए। रिसेंट फॉर्म देखे तो इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेला है, बीस रन बनाया है, तीन ओवर की गेंदबाजी करी, तीन विकेट लिए।
इसके बाद है जेक होगार्ट, इसने टी टेन में तीस मैच खेल रखे हैं, ओवरऑल पैंसठ रन बनाया, छप्पन ओवर की गेंदबाजी करी, चौंतीस विकेट लिए। रिसेंट फॉर्म देखें तो तीन मैच में तीन ओवर की गेंदबाजी और एक विकेट है, ठीक है। इसके बाद है थॉमस नाइट, तीन मैच में अट्ठारह रन। इसके बाद है जेम्स सिम, जो पिछला मैच खेला था मात्र तीन रन बना पाया था, ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो पाँच मैच में तीन रन का है। इसके बाद है जेमी किंग, एक ऐसा बॉलर है जो आपको कंफर्म दो ओवरों की गेंदबाजी देगा और दोनों मैचों में भी इसने दो दो ओवर की गेंदबाजी करी है, जिस बीच इसने तीन विकेट लिए। इसके बाद है फ्रेसर रोज, जिसने टी टेन में पाँच मैच खेले, तीन रन बनाए, इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेला है, मात्र एक रन बना पाया, बैटिंग पोजीशन खूब नीचे है। ग्रैंड लीग में आप चाहो तो ले सकते हो, फिलहाल के लिए आप रिमूव करके चलो तो ही ठीक है, क्योंकि बैटिंग पोजीशन खूब नीचे है और ऊपर के जो भी बैट्समैन है वो अच्छे खासे बैट्समैन है, इधर तक बैटिंग नहीं पहुंचेगी इनकी। इसके बाद है बैरिस एल्चिन, जिसने चार मैच खेल रखे हैं, टी टेन के सात ओवर की गेंदबाजी करवाई है, पाँच विकेट लिए। इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेला है, एक ओवर की गेंदबाजी करवाई जिसमें जीरो विकेट लिए। उसके बाद है लुइस रॉबिन्सन, तीन मैच इस टूर्नामेंट में खेला है, दो रन बनाए, एक ओवर की गेंदबाजी करी, जीरो विकेट लिए, ठीक है। इधर से बात करते हैं मस्ट पिक कौन से आपके लिए जो अच्छे सीवीसी के भी चॉइस है, तो क्री क्रेग वैलेंस सीवीसी का चॉइस है और आपके लिए मस्ट पिक प्लेयर है। कॉलम गार्डनर भी आपके लिए मस्ट पिक है, Scott Cameron, Lee Robertson, Jake Hoggard और नीचे से जेमी किंग, ये आपके लिए छः प्लेयर इस टीम की तरफ से कंफर्म है। और एक डिफरेंशियल के तौर पे आप चाहो तो ब्राइस या फिर लुइस किसी एक को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बेंच की बात करें तो बेंच पर दो प्लेयर है, तो इनमें से कोई खेलेगा तो उसके स्टेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। बात करते हैं दूसरी टीम बीएससी रेगबर्ग की, जिसने इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेले, दो जीते हैं और एक इनों का नौ रिजल्ट रहा है। हारी अभी तक नहीं है, लेकिन फिर भी वो टीम फेवरेट है जो पहली वाली है। इस टूर्नामेंट में देखें तो तीन मैच में से दो जीते हैं और एक नौ रिजल्ट था, ठीक है। इनों की तरफ से ओपनिंग कर रहा है, पिछले मैच में कासिफ महमूद ने ओपनिंग करी थी, लेकिन उससे पहले मैच हुआ था तो उसमें सह नवाज अहमद ने बैटिंग करी थी, ठीक है। लेकिन अगर सह नवाज अहमद खेलता है तो वापस वो ओपनिंग करेगा नजीबुल्ला यासिर के साथ। कासिफ महमूद की बात करें तो टी टेन में सात मैच खेले, सत्रह रन बनाया, तीन ओवर की गेंदबाजी करी, एक विकेट लिया है। कल टी ट्वेंटी की बात करें तो आठ मैच में तैंतालीस रन, दस की एवरेज से है और इस टूर्नामेंट के तीन मैचों में बाईस रन बनाए। इनों का भी एक मैच बारिश की वजह से धुला है, तो इनों के भी हमने तीन मैच लिखे हैं, लेकिन सभी प्लेयरों के दो मैच ही काउंट होएंगे स्टेट्स में, ठीक है। तो दो मैच के हिसाब से आप स्टेट्स समझना, ठीक है। तीन मैच में से दो विन करिए और एक इनों का नौ रिजल्ट रहा है, तो नौ रिजल्ट का भी हमने लिखा हुआ है। तीन मैच में बाईस रन बनाए इस टूर्नामेंट में कासिफ महमूद ने। इसके बाद है नजीबुल्ला यासिर, तीन मैच में तिरसठ रन, दो ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट लिए। टी टेन का रिकॉर्ड देखे बाईस मैच में दो सौ बयासी रन, अट्ठारह की एवरेज से बनाए, आठ ओवर की गेंदबाजी करी, दो विकेट लिए। बॉलिंग और बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा। पहले मैच में दो ओवर की गेंदबाजी करी, पर दूसरे मैच में इसने बॉलिंग नहीं करी थी, पर फिर भी आपके लिए मस्ट पिक प्लेयर है, ठीक है। इसके बाद है जफर लुकमैन और नजीबुल्ला ज़्यादा run, Najibullah Yasir captaincy vice captaincy का भी पिक है। इसके बाद है जफर लुकमान, सोलह मैच में 140 रन बना रखे हैं टी टेन में, एक ओवर की गेंदबाजी करी है और जीरो विकेट लिए। पहले तीन मैचों में इसने मात्र छः रन बनाए। एज ए डिफरेंशियल आप ट्राई कर सकते हो।
पुराना रिकॉर्ड अच्छा है क्योंकि सामने बॉलर अच्छा है तो ज़्यादातर चांस है कि ऊपर से विकेट गिरेंगे तो थोड़ी बहुत कॉन्ट्रीब्यूट बैटिंग से कर सकता है। इसके बाद है अली भट्ट, इसको भी आप ले सकते हो। तीन मैच में छत्तीस रन बनाए इसने इस टूर्नामेंट के, दो ओवरों की गेंदबाजी करी है, जीरो विकेट लिए। टी टेन में बारह मैच में इक्कीस रन बनाए, पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करी और सात विकेट लिए। बॉलिंग कन्फर्म एक ओवर डाल सकता ज़्यादा था, बाकी दो ओवर वाला बॉलर नहीं है, ठीक है। उसके बाद है साजाद लिकिट, जिसने टी टेन में इकतीस मैच खेले, तीन सौ बीस रन बनाए, तेईस की एवरेज से अड़तालीस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए इक्कीस विकेट लिए। इस टूर्नामेंट के तीन मैचों में तीस रन बनाए, चार ओवर की गेंदबाजी करी, दो विकेट लिए, यानी हर मैच में दो दो ओवर की गेंदबाजी करी है और साथ ही बैटिंग करते हुए तीस रन बनाए दो मैचों में, तीस मैच लिखे हुए हमने यहाँ पर, ठीक है, जो एक नौ रिजल्ट था। और इंटरनेशनल का रिकॉर्ड भी देख सकते हो आप, टी ट्वेंटी का छः मैच में पंद्रह रन, चौबीस ओवर की गेंदबाजी, बारह विकेट, यानी टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड में भी इसने बॉलिंग कंफर्म करवाई है, इस टूर्नामेंट में भी करवाई है और ओवरऑल रिकॉर्ड में भी करवाई है, तो आपके लिए मस्ट पिक प्लेयर है और एज ए डिफरेंशियल आप इसको वाइस कैप्टन दे सकते हो। इसके बाद है नूरुद्दीन मजा डैडी मुजा डैडी, जिसने टी टेन में तेईस मैच खेले, दो सौ सत्ताईस रन बनाए, उन्नीस की एवरेज से, चालीस ओवरों की गेंदबाजी करी, सोलह विकेट लिए। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में देखें तो इसने छः मैच में अट्ठाईस रन बनाए, पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करी, चार विकेट लिए। और इस टूर्नामेंट में तीन मैच में ग्यारह रन, चार ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट, यानी हर मैच में दो दो ओवर की गेंदबाजी करी है जिसमें चार विकेट लिए। इस टीम की तरफ से मस्ट पिक प्लेयर है, आपको इसको किसी भी टीम से रिमूव नहीं करना है। इसके बाद है इमरान चौधरी, जिसके टी टेन में बीस मैच खेले, दो सौ दस रन बनाए, छः ओवर की गेंदबाजी करी, दो विकेट लिए। इस टूर्नामेंट के दो मैचों में चौंतीस रन बनाया, दो तीन ओवर की गेंदबाजी करी, एक विकेट लिए, यानी आपको थोड़ी बहुत बैटिंग भी कंट्रीब्यूट करके देगा और स्ट्राइक रेट अच्छी रहती है। अगर फर्स्ट बैटिंग आती है तो आप इसको बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करेगा, साथ ही बॉलिंग तो आपको करा ही रहा है, तो आप इसको ट्राई ज़रूर कर सकते हो। इसके बाद है जावेद इकबाल राणा, जो बीस मैच खेल रखा है टी टेन का, तैंतीस ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए तेईस विकेट लिए। इस टूर्नामेंट के दो मैचों में मात्र एक ओवर मिला है जिसमें एक विकेट मिला था इसको। इसके बाद है सुरेश बोनागिरी बोनागिरी जिसने क्लब टी ट्वेंटी में चौदह मैच खेले, सत्तर रन बनाए, चौपन ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए अट्ठारह विकेट लिए। इस टूर्नामेंट का एक ही मैच खेला है पिछला वाला, जिसमें एक ओवर की गेंदबाजी कराई, विकेट लेस गया। उसके बाद है रॉनसन मुल्लई, टी टेन में सात मैच खेले, दस ओवर की गेंदबाजी कराते तीन विकेट लिए। क्लब टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखें, दो मैच में चार ओवर की गेंदबाजी, जीरो विकेट। रिसेंट फॉर्म देखें इस टूर्नामेंट की तो तीन मैच में एक ओवर की गेंदबाजी करवाई है मात्र और जिसमें विकेट लेस गया। इसके बाद है पारस चौधरी, जो लास्ट प्लेयर है। पारस चौधरी की बात करें तो मात्र एक मैच खेला है ये, जिसमें इसकी बैटिंग नंबर ग्यारह पर आई थी, जिसमें जीरो रन थे इसके और बॉलिंग का मौका कुछ खासा नहीं मिल रहा है। बेंच से देखें तो बेंच पर भी इनके तीन प्लेयर है, तो तीन में से अगर कोई भी खेलता है तो उसके स्टेट्स आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, इसीलिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। हम आपको हर जो भी मैच होता है, दिन में पाँच मैच होते हैं, हम आपको पाँच वो वीडियो के अपडेट देते हैं। तो आपके लिए अच्छा हेल्पफुल चैनल हो सकता है ये, क्योंकि टी ट्वेंटी का टूर्नामेंट बड़ा है, इसके बाद भी दो ग्रुप के मैच और होंगे परसों, तो उसके भी हम आपको वीडियो देंगे। साथ ही इस टूर्नामेंट के बाद इनों का चैंपियनशिप भी स्टार्ट होएगा, जो हर ग्रुप की विनर है उन भी टीमों के बीच खेला जाएगा। तो आपके लिए उस ग्रुप में भी एक हेल्पफुल साबित हो सकता है चैनल। ठीक है, बात करते हैं डेमो टीम की, तो डेमो टीम कुछ इस प्रकार है। Callum Gardner, Kashif Mahmood, Craig Wallace, Scott Cameron, Sajad Lickett, Lai Robertson, Imran Chaudhry, Najibullah Yasir, Jake Hoggard और एन मुजा डेड्डी और जेमी किंग। ठीक है, जेमी किंग जो भी नाम है इसका, जे किंग इस प्लेयर को लिया है। पर यह फाइनल टीम नहीं है, final team toss, batting order और उसके ऊपर डिपेंड करेगी। और फाइनल टीम के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। कैप्टन की बात करें तो कैप्टनसी पिक देखें तो इस मैच में आप सी will Wallis को तो बना ही सकते हैं, नजीबुल्ला यासिर भी मस्ट पिक है। और डिफरेंशियल तौर पर चाहो तो लैरी रॉबर्टसन को बना सकते हैं, क्योंकि नंबर चार पर बैटिंग कर रहा है, साथ ही दो ओवरों की बॉलिंग करवा रहा है। स्कॉट कैमरून को भी ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा वाइस कैप्टनसी की बात करें तो अपन वाइस कैप्टनसी में भी कॉलम गार्डनर एक ठीक पिक है। इसके अलावा साजाद लिजिक, जेक होगार्ट को ट्राई कर सकते हो, या फिर अभी सेफ बताता हूँ तो आप इसको और ये बना सकते हैं पर ठीक है, यह खाली डेमो टीम है, फाइनल टीम हमारा टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड करवा देंगे, जिसका लिंक हमने डाल रखा है। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कुछ दिक्कत लगे तो हमको कमेंट कर सकते हो, या टेलीग्राम से ज्वाइन होकर हमको पर्सनल मैसेज करोगे तो हम उसका भी रिप्लाई देंगे। और कुछ आपके एक सब्सक्राइब से हम बहुत ज़्यादा मोटिवेट होएंगे और आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे और एक बढ़िया टीम देने की भी कोशिश करेंगे। धन्यवाद। वीडियो को पूरा देखो बिना स्किप करें, ताकि आपको इस मैच से रिलेटेड सारी अपडेट मिल जाए। वीडियो में हमने सभी चीज़ बता दी है, टीम कॉम्बिनेशन और स्टेट सभी प्लेयरों के इस टूर्नामेंट के रिकॉर्ड और ओवरऑल रिकॉर्ड भी बता दिए, और कौन सी टीम मजबूत है इसमें ये भी आपको बता दिया है। टीम इसमें फॉरफेट सारे स्ट्रॉन्ग टीम है और ये इस मैच में जीतने के चांस बनते हैं। तो इसके ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर लेने की कोशिश करना। बैटिंग करती है तो क्रेग वेलिस कैप्टन होंगे और स्कॉट कैमरून का आप कैप्टन बना सकते हैं। अगर गेंदबाजी करती है तो आप स्कॉट कैमरून और ले रॉबर्टसन को ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो और टेली हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि हम आपके लिए अच्छे से काम कर सकें और टेलीग्राम चैनल भी से भी ज्वाइन हो जाओ आपकी हमारी फाइनल टीम के लिए। धन्यवाद।